इसराइल पर हमला करने के बाद अब इरान मिडलीस से निकल कर अमेरिका की चोख़ट तक पहुँच गया है इरान की नासिर मिसाइल का वेरियंट CM-90 मिसाइल अब अमेरिका के पड़ोसी देश वेलेंजुएला तक पहुँच गई है वेलेंजुएला के रक्षा मंत्री ने इन मिसाइलों को आधिकारिक रूप से वेलेंजुएला की नौसेना में शामिल कर लिया है और इस पूरे घटना करम में अमेरिका की साख को बड़ा बट्टा लगा है क्योंकि इरान लगातार मिडिलीस से लेकर लैटिन अमेरिका तक अमेरिकी विरोधी गुटों की अगवाई कर रहा है और अब इसी कड़ी में इरान ने अमेरिका और इसराइल को एक और बड़ा जटका दिया है दरसल इरान ने अपने अपग्रेड़ेड बवार 373 लॉंग रेंज एर डिफेंस सिस्टम से परदा उठा दिया है इरान ने इस एर डिफेंस सिस्टम को खुद ही बनाया है और इसका पुराना वर्जन इरानी सेना में साल 2019 में शामिल किया गया था लेकिन मिडलीस में इरान का ये नया एर डिफेंस सिस्टम इसराइल और अमेरिका के लिए एक बड़ा खत्रा बन सकता है क्योंकि इरान के अधिकारियों ने ये दावा किया है कि ये एर डिफेंस सिस्टम अमेरिकी स्टेल्थ लड़ाकु जेट्स को इंटरसेप्ट कर सकता है इरान का दावा है कि ये रूस के S-300 मोबाइल लॉंग रेंज मिसाइल सिस्टम और अमेरिका के पेट्रियट एर डिफेंस सिस्टम के बराबर है आपको बता दे कि 17 अपरेल 2024 को मिलिटरी परेड के दौरान इरान ने इस एर डिफेंस सिस्टम को पूरी दुनिया के सामने पेश किया था और ये हथियार ऐसे समय में सामने आया है जब इरान और इस्राइल में तनाव बढ़ता ही जा रहा है और इरान को इसराइल के हवाई हमलों का डर भी सता रहा है लेकिन अब इरान ने बवार 373 को लेकर दावा किया है कि ये रूसी S-400 मिसाइल सिस्टम से भी ज्यादा शक्तिशाली है लेकिन इरान का सबसे बड़ा दावा ये है कि अमेरिका के स्टेल्थ फाइटर जेट्स को इंटरसेप्ट कर सकता है इरान का कहना है कि ये पांचवी जनरेशन के लड़ा कु जहाज जैसे लौखीड मार्टिन्स F-35 लाइटनिंग को भी इंटरसेप्ट कर सकता है जिसमें स्टेल्थ टेक्नोलजी लगी होती है यहां तक कि ये टेक्नोलजी रडार को भी चकमा दे सकती है लेकिन इरान का दावा है कि इस एर डिफैन्स सिस्टम से स्टेल्थ टेक्नोलजी भी बच नहीं सकती इसको लेकर इरान की न्यू जजेंसी Special Operation Forces Report यानी SOFREP का कहना है कि अतिरिक्त रूप से इरानी सूत्रों ने बताया कि बवार 373 अपग्रेड़ेड वर्जन में इसकी टारगेट डिटेक्शन ताकत और ट्रैकिंग काबिलियत को और ज्यादा बढ़ाया गया है जिससे ये एक बार में 100 टारगेट्स को चिनहित कर सकता है और ये सायाद 4B मिसाइलों से कई खत्रों पर एक साथ हमला कर सकता है वहीं इरानी सेना की वेबसाइट में बवार 373 की रेंज 299 किलोमीटर से ज्यादा बताई गई है और ये 120 किलोमीटर तक की उंचाई तक पहुँच सकता है लेकिन इस सब के बीच बड़ा सवाल अमेरिका के उन प्रतिबंधों का है जो इरान पर लगाए गए है और इन प्रतिबंधों के बावजूद इरान लगातार अपनी सेन्ने ताकत को और मजबूत कर रहा है और इसमें रूस और चीन से आने वाली टेकनोलोजी की सबसे बड़ी भूमिका है जो इरान को इन खतरनाक हतियारों को बनाने में मदद कर रही है